A very good morning all. I am Swetank and this is Unacademy UPSC and हम अभी मॉर्निंग सेशन में इंटरनेशनल रिलेशन डिस्कस करने जा रहे हैं और उसका एक बहुत important topic US end of Afghan chapter. बहुत सारे स्टूडेंट्स थोड़े से कंफ्यूज होंगे कि थोड़ा सा भी फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम हो गई थी क्लासेस की, ठीक है, मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी, I have posted about it on the Telegram group, you can go through it. So as and when थोड़ी सी तबीयत ठीक होती जाएगी हम वापस से क्लासेस का काउंट बढ़ाते जाएंगे। Will make sure कि आपकी क्लासेस मिस ना हो, तो जो टाइम फ्रेम आपको दिया गया है उस टाइम फ्रेम में आपकी most of the classes complete करा दी जाएंगी। मॉडर्न हिस्ट्री की क्लासेस बची हुई हैं and I totally remember and it will be done within this month only, don't have to worry, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं US end of Afghan chapter, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अफगानिस्तान में पिछले 20-21 सालों से यूनाइटेड स्टेट्स बैठा हुआ है और क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्या आउटकम है, we have to see into it. Okay, so that's the whole thing we have to do today. Let's proceed. ये आप देख रहे हैं अफगानिस्तान के काबुल शहर की पिक्चर और ऊपर हेडिंग है the crucial question for Afghanistan. That's a editorial which came in New York Times fourteenth को, फोर्टीन्थ अप्रैल को, और उस पर बेस करके पूरी क्लास डेवलप की गई है आपके लिए, ताकि आप ये समझ सकें कि अभी अफगानिस्तान में क्या-क्या डिफ़िकल्टीज़ हैं और आने वाले टाइम में, यानी जब यूनाइटेड स्टेट्स का कहना है कि सितंबर इलेवेंथ के बाद वो अपनी आर्मी को अफगानिस्तान से हटा देंगे, उसके बाद अफगानिस्तान में क्या-क्या होगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले let me remind you again, if you are preparing for civil service examination, अगर आप सीरियस हैं अपनी पढ़ाई को लेके तो मेक श्योर करें कि आप Unacademy के थ्रू अपनी प्रिपरेशन करें। ठीक है, तीन अलग अलग प्लान हैं, एक साल, दो साल, तीन साल, whatever suits you accordingly आप Subscription ले सकते हैं। प्लस या आइकॉनिक में जो बेटर सूट करे। SPYT कोड कहीं भी यूज़ करेंगे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट इमीडिएटली मिल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स में कंफ्यूज होते हैं कि सर प्लस और आइकॉनिक, तो भाई देखो समझ लो सीधी सी बात, आइकॉनिक में आपको मेंटोरशिप प्लान अलग से मिलेगा, there will be a guide who will help you out throughout the preparation time. ठीक है, अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स इससे भी परेशान रहते हैं कि सर पेमेंट करनी है लेकिन sir credit card, sir link, sir debit card, sir अच्छा प्रॉब्लम हो रही है कुछ और, अच्छा अगर कोई पेमेंट को लेकर कोई इशू हो रहा है, ठीक है, Unacademy will take care of it, don't worry. ठीक है, उसके लिए भी एक नई सॉल्यूशन Unacademy लेके आपके लिए आ गई है। उसके पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, अभी तक जो आपको बताया गया था कि फोर्टीन्थ अप्रैल तक ही आपको वैलिड था, अगर आप Subscription ले रहे थे एक साल या उससे ज़्यादा का Subscription, तो आपको ये बुक्स फ्री मिलती हैं जो दस हज़ार रुपये की अलग से बुक्स हैं UPSC preparation के लिए। वो बुक्स अब आपको ट्वेंटी एथ अप्रैल तक मिलेंगी। सो डोंट गेट वरीड, अभी भी आराम से Subscription लेते रहिए और आपको बुक्स मिल जाएंगी। ठीक है, अच्छा अभी मैं क्या बता रहा था आपको कि आपको अगर कोई और प्रॉब्लम है क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, तो वो सारी प्रॉब्लम्स रिजॉल्व हो जाएगी। तो उसका तरीका ये है कि भाई आपको अभी इस क्लास के नीचे, कि हमें स्क्रीन के नीचे अप्लाई फॉर लोन हेयर में एक लिंक दिख रहा है, इसके साथ साथ इस क्लास की डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म है, उस गूगल फॉर्म को भरें और उसके बाद Unacademy के लोग आपसे कनेक्शन में आएंगे, कांटेक्ट करेंगे और वो आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर देंगे। You don't have to pay anything extra, you don't have to pay any extra interest, ठीक है। जो आपका स्टैंडर्ड प्राइस है along with your rebate, 10% rebate जो आपको SPYT code use करने पे मिलेगा, वो पेमेंट आप EMI के थ्रू पे कर सकते हैं, इवन दो अगर आप E M, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड होल्ड नहीं करते हैं, ठीक है। So that will Unacademy will do. So इतना Unacademy कर दे रही है। I think so this should be great opportunity now for everyone to make sure कि Subscription ले लें और प्रिपरेशन पूरी मेहनत से करें, ठीक है। चलिए, और उसके बाद फिर एक बार आपने Subscription ले लिया तो ये बैचेस हैं जो कल स्टार्ट हुई हैं, तो आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, और ये फ्री टेस्ट तो चल ही रहे हैं, फ्री टेस्ट देते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा। और अब हम आते हैं मेन वापस हम अफगानिस्तान पर बात करते हैं। चलिए, अब देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको पहले से बता दूं कि अफगानिस्तान में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों में से एक है कि, अ, फरवरी 2020 में जो एग्रीमेंट हुआ था, ठीक है, तालिबान और अमेरिका के बीच में, पूरी कहानी उसी पे बेस्ड है। तालिबान और अमेरिका के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था उसमें ये कहा गया था कि Americans will go back by May the first 2021 और अफगानिस्तान में एक इंट्रा डायलॉग होगी, इंट्रा पार्टी डायलॉग, मतलब अफगानिस्तान की जो भी गवर्नमेंट है और तालिबान आपस में बात करेंगे और प्रॉब्लम रिजॉल्व करके एक यूनिटी गवर्नमेंट बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए, अच्छी बात। यूनाइटेड स्टेट्स ऑब्वियसली फर्स्ट मई तक वापस तो नहीं जा पाएंगे, अभी वो हैं वहाँ पे, लेकिन उन्होंने एक नई डेट दे दी है। और जो बाइडेन के ऊपर जो कई बार ऐसा लग रहा था अशरफ गनी को कि जो बाइडेन शायद आके ये कह दें कि वो डोनाल्ड ट्रंप की तरह अमेरिकन फोर्सेस को वापस ले जाने के फेवर में नहीं है जब तक कि अफगानिस्तान का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए। लेकिन जो बाइडेन ने ऐसा कुछ नहीं किया। जो बाइडेन ने क्या कहा? जो बाइडेन ने कहा कि ठीक है, थोड़े दिन और रुक जाते हैं, हम सितंबर 11 यानी एग्जैक्टली सितंबर 11 2001 की जो डेट थी उसको सेरेमोनियली यूज़ करने के लिए आप सितंबर 11 2021 यानी 20 साल बाद वाली जो एग्जैक्ट डेट है तब तक रुक जाएंगे, लेकिन उस दिन तक वो अपनी सारी फोर्सेस हटा लेंगे, ठीक है। अब वो जब अपनी फोर्सेस हटा लेंगे तब ये सारे क्वेरीज आएंगे जो आपके स्क्रीन पे लिखे हुए हैं कि मान लो अगर, अ, सारी की सारी अमेरिकन फोर्सेस हट गई और तालिबान ज़्यादा से एक्टिव हो गया तो माइनॉरिटीज़ जो कि अफ़गानिस्तान में रहती हैं, यानी अभी भी मैं आपको बता दूं बहुत सारे सिख, ज्यू और हिंदू माइनॉरिटीज़ अफ़गानिस्तान में रहती हैं। इवन माइनॉरिटीज़ में एथनिक माइनॉरिटीज़ भी हैं अफ़गानिस्तान में, सिर्फ पश्तून नहीं है, हज़ारा हैं, तजीक हैं, ठीक है। तो ये सारे लोगों का रहना मुश्किल हो सकता है और साथ ही साथ जो हाफ ऑफ द जेंडर यानी वुमन के लिए जो डिफ़िकल्टी होंगी वो काफ़ी ज़्यादा हो ही जाएगी। सो ये वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो पता नहीं है कि तालिबान उनको किस, तालिबान का इस पर स्टैंड क्या है, पहली बात तो। दूसरी बात, can the Afghan president hold on to power? अच्छा, अब ये क्वेश्चन बार बार क्यों रेज किया जा रहा है कि अशरफ गनी पावर में अपने आप को होल्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। अब ये बहुत बड़ा, बड़ी क्वेरी की बात हो जाती है कि आप किसी प्राइम प्रेसिडेंट से ये पूछें, लेकिन इसका रीज़न ये है कि 1993 में जब पिछली बार अफगानिस्तान से 1989 में रशियन फोर्सेस, सोवियत फोर्सेस गई थी और वहाँ पर एक प्रेसिडेंट उन्होंने अपॉइंट किया था, ठीक है, उस प्रेसिडेंट को मुजाहिदीनों ने मार के और एक्चुअली स्क्वायर पे उसकी डेड बॉडी को टांग दिया था। This has happened in Afghanistan and that's why पूरी वर्ल्ड कम्युनिटी हल्का सा टेरिफाइड रहती है कि अफगानिस्तान में एक बार जब इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस ख़त्म हो जाएगा तो फिर ग्राउंड पे सिचुएशन क्या होगी वो किसी के हाथ में नहीं है। ठीक है, इस तरह के और भी बहुत सारे इश्यूज हैं और अल्टीमेटली इसी पे वो बात घूम के आती है कि यूनाइटेड स्टेट्स की मिलिट्री अवेलेबल है या नहीं है। ठीक है, अच्छा चलिए आगे देखते हैं। एक आपके लेफ्ट हैंड साइड स्क्रीन पे एक मैप दिख रहा है, इस मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वो सारे पिंक, ये अफगानिस्तान का मैप है, मेरे ख्याल से सबको पता होगा, एवरीवन नोज अफगानिस्तान का मैप। चलिए, जो पिंक एरियाज हैं, ठीक है, ये सारे वो एरियाज हैं जो अभी इस समय तालिबान के कंट्रोल में हैं। नाउ अंडरस्टैंड दिस थिंग, ये काफ़ी ज़्यादा एरिया है अफगानिस्तान के मैप में, जो पिंक एरिया दिख रहे हैं आपको पीच कलर वाले, वो सारे वो रीजन हैं जो कि तालिबान के डायरेक्ट इन्फ्लुएंस में हैं। ठीक है, and that is most terrifying thing, क्योंकि हमें बाहर से ऐसा लगता है कि अफगानिस्तान में एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है, लेकिन ऑन द ग्राउंड अगर आप जाके देखेंगे तो अफगानिस्तान में ऐसे बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पे ऑन ग्राउंड उस गवर्नमेंट के का कोई रूल स्टैब्लिश नहीं है, कोई उनकी बात मानता नहीं। ठीक है, तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है? अच्छा जी, इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए ही तो फरवरी 2020 में दोहा अकॉर्ड हुई थी, और दोहा अकॉर्ड में ये बात डिसाइड भी हुआ था कि भाई एक इंटरिम डायलॉग होगा और इंट्रा अफगान डायलॉग अशरफ गनी की गवर्नमेंट और तालिबान के बीच में, और एक यूनिटी गवर्नमेंट बनाई जाएगी। लेकिन उस उस डायलॉग का आउटकम अभी तक नहीं निकला है। ठीक है, अफगान फियर्स आर मल्टीफेसिटेड. ठीक है, जैसा कि न्यूयॉर्क टाइम्स के इस आर्टिकल में लिखा गया कि भाई अफगानिस्तान की जो प्रॉब्लम है वो कई फेसेस हैं, कई सारे उसके रुख हैं, कई सारे उसमें रीजनिंग हैं, कंस्ट्रेंट्स हैं, एंड सब किसी को लग रहा है कि सिविल वॉर हो सकता है, इसमें कई सारे ऐसे लोग भी इन्वॉल्व हैं जो ओपियम ट्रेड से इन्वॉल्व हैं, बहुत सारे रीजन्स हैं और सबका सॉल्यूशन सिंगल हैंडेडली आउटसाइडर्स नहीं कर सकते हैं। ठीक है, और जो भी CIA या फिर ब्रिटिश या अमेरिकन एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना यही है कि अफ़गानिस्तान की जो करंट गवर्नमेंट है, अशरफ गनी की गवर्नमेंट, वो इतनी कैपेबल नहीं है कि वेस्टर्न पावर यानी नेटो के अफ़गानिस्तान छोड़ के जाने के बाद और अमेरिका अमेरिकन सपोर्ट ख़त्म होने के बाद वो अपने आप अपने देश पे कंट्रोल कर पाए। ठीक है, और इससे फिर इम्पैक्ट होगा डायरेक्टली इंडिया को। अब आप कहोगे इंडिया को इम्पैक्ट क्यों होगा? इंडिया को इम्पैक्ट इसलिए होगा क्योंकि जो दूसरी पावर है Taliban, they always have a very good relation with Pakistan. ठीक है, सो पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस अफगानिस्तान में बढ़ने लगेगा एंड दैट इज समथिंग जो इंडिया नहीं चाहता है। ठीक है, चलिए अब देखिए इन अफगानिस्तान सिटीज़, अब एक एक पॉइंट ये कहा जा रहा है कि the only thing which might stop, इसको समझ लें थोड़ा सा, एक वो चीज़ जो कि शायद अफगानिस्तान में रोक ले, ठीक है, लोगों को तालिबान के रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने से? वो ये रीज़न है कि पिछले 20 सालों में अफ़गानिस्तान में एक मिडिल क्लास डेवलप हो गया है जिसको वेस्टर्न वर्ल्ड और वेस्टर्न रूल्स एंड रेगुलेशंस की आदत हो गई है। Concept like liberalism, concept like republicanism, concept like democracy, ये उन्होंने देख लिए, ठीक है। तो जो पुराने अफ़गान थे, ठीक है, जो शरिया लॉ के अंदर रहने की इनको आदत थी, वो अब नहीं है। फॉर एग्जांपल, आप जब क्रिकेट देखते हैं तो आप इतने सारे अफ़गान क्रिकेटर्स को देखते हैं, वो पाकिस्तान में खेलते हैं, इंडिया में खेलते हैं, आईपीएल में आते हैं, ठीक है। सो वो इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, इवॉल्व हैं, ठीक है। अब आप उनसे एक्सपेक्ट करें कि वो तालिबान के रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करेंगे तो वो नहीं करेंगे। तो that's the same thing goes with most of many Afghan people who are in their youth. Problem ये है कि ये बातें सिर्फ काबुल और कंधार जैसे शहरों के लिए सही हैं, बाकी इलाकों के लिए this is not true in all the case. Okay, now एक अगर अगेन एक there is a very important question, what does an American withdrawal mean for women and minorities in Afghanistan? और यही सबसे बड़ी थ्रेटनिंग बात है क्योंकि पीपल नो कि पिछली बार तालिबान का जो रूल था अफगानिस्तान में वो 1996 से 2001 के बीच में था। Now in this period between 1996 to 2001 it was very normal कि वुमेन्स के जो राइट्स थे वो ऐसा नहीं होता कि आप कहें कि वो कम हो गए थे या छीन लिए गए थे, एक्चुअली वो थे ही नहीं, ठीक है। You can say up to such an extent, ठीक है। They were totally dependent on their male guardian in the family, either a father, either a brother और फादर, ब्रदर और हस्बैंड और समवन और अ son, but never on their own. तो वो जो पूरी की पूरी वुमेन आइडेंटिटी है वो जो तालिबान का शरिया लॉ था उसके अंदर ख़त्म होने पे आ गया था, ठीक है। So again you need to understand this thing कि रिसेंटली जो तालिबान के चीफ निगोशिएटर थे मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, और मुल्ला अब्दुल गनी बरादर का नाम इसलिए भी पता होना चाहिए क्योंकि 2020 के फरवरी में जो दोहा अकॉर्ड हुआ था वो तालिबान की तरफ से इन्होंने ही साइन किया था। So he is a big authority in Taliban hierarchy. Now Mullah Abdul Ghani Baradar ने क्या कहा? He said the only work done under the shadow of occupation in the name of women rights is the promotion of immorality and anti-Islamic culture. Now, Mullah Baradar पिछले 20 सालों में जो भी अफगान वुमेन्स को राइट्स मिले हैं उसके बारे में मुल्ला बरादर जो तालिबान के बड़े लीडर हैं उनका कहना ये है कि all this is immoral practice and anti Islamic culture and propagation of anti Islamic culture. अब आप इससे एक आइडिया लगा सकते हैं कि इन केस अगर अफगानिस्तान में वापस से तालिबान रूल आ गया तो किस तरफ चीज़ें जाने वाली हैं, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक जेनरिक आइडिया हैं जो आपको पता होने चाहिए। इसके साथ साथ कुछ जो जेनरिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको ये पता होनी चाहिए कि देखें।
अ, अभी तक पिछले 20 सालों में अमेरिका के 2400 American troops had have died in Afghanistan, more than 2 trillion dollar have been spended in Afghanistan. और अभी इस समय तकरीबन तकरीबन पूरे नेटो से अगर आप देखें तो 9600 के आसपास, अ, लोग जो हैं वो अफगानिस्तान में सर्व कर रहे हैं। 9600 पूरे नेटो से, नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन से, अमेरिका से तकरीबन तकरीबन 3000 के आसपास लोग होंगे। ठीक है, सो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए, आपको जाननी चाहिए। इसके अलावा मैं कुछ चीज़ें आपको और बता दूं, जनरल चीज़ें, कि इसका इंडिया पे क्या लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट होगा, क्योंकि अगर एग्जैक्टली वही सिचुएशन हुई जो 1993 में हुई थी, ठीक है, जब अफगान प्रेसिडेंट को मार दिया गया था, ठीक है, और पहले कुछ 93 से 96 तक एक सिविल वॉर चली, और उसके बाद फिर हम देखेंगे 96 में, अ, तालिबान की गवर्नमेंट आ गई। अगर वैसे ही कुछ होता है तो वापस से इंडिया के लिए सिनेरियो ज़मीन पे बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। So India will try its best कि ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट ना हो, and let's hope best for the best outcome for the Afghan people. तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। आज का मेन पॉइंट यही था कि 11 सितंबर तक the American forces will leave Afghanistan in toto, in totality. Okay, thank you. चलिए क्लास खत्म करने से पहले let me remind you again कि अगर आप Subscription ले रहे हैं 28 अप्रैल तक तो आपको बुक्स तो 10,000 रुपये की एक्स्ट्रा मिलेंगी ही, बट उसके साथ साथ आपको 3 महीने का Subscription आपका ऐड भी कर दिया जाएगा। इस, इसका मतलब ये है कि 12 महीने की Subscription प्राइस में आपको 15 महीने की Subscription मिल जाएगी। रीज़न ये है कि 2022 में एग्जामिनेशन होंगे कब, उसकी डेट को लेके थोड़ा सा कन्फ्यूजन है because of Covid and all. तो Unacademy ने कहा कि, अ, स्टूडेंट्स को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, and that's why this was initiative was taken. तो मेक श्योर कि आप अप्रैल 28 से पहले Subscription ले लें। ओके, एंड, uh, या Unacademy Combat में वीकली बेसिस पे, uh, पार्टिसिपेट करते रहें। हर संडे को सुबह 11 बजे 1 घंटे का test, all India students participate करते हैं। SPYT code use करिए, पार्टिसिपेट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करिए। It will be good for you. Thank you, thanks a lot. Let's catch up tomorrow morning again. Thank you.